Hello everyone, good afternoon. अभी आज हम लोग आए हैं एक बहुत ही खूबसूरत प्रोजेक्ट आपको दिखाने, जो रावेत में सिचुएटेड है और मुकाई चौक के नज़दीक पड़ता है। Only 400 metres from Mukai Chowk. और आपको मैं जो सैंपल फ्लैट दिखाना दिखाने जा रहा हूँ, उसका जो साइज़ है कारपेट एरिया का, वो है 800 स्क्वायर फीट अप्रॉक्स। एंड यहाँ पे एंट्री करते ही आपको ग्रैंड लिविंग कम डाइनिंग मिल जाता है। ये जो लिविंग कम डाइनिंग का जो साइज़ है, ये है 18 फीट बाई 12 फीट का। यहाँ पे आप आराम से सोफ़ा सेट रख सकते हैं और इसके पीछे एक विंडो मिल जाता है आपको बहुत ही बड़ा। और इस तरफ आपको डाइनिंग स्पेस अलग से दिखता है। शेप काफ़ी सुंदर है ये लिविंग कम डाइनिंग का। और इस तरफ आपको एक टीवी यूनिट का स्पेस मिल जाता है इस तरफ। ये आपका एंट्री डोर है। तो ठीक आपका टीवी यूनिट स्पेस का पीछे ही आपका ये किचन स्पेस मिलता है। और ये किचन स्पेस का जो साइज़ दिया गया है, ये काफ़ी बेहतरीन साइज़ है। इसका जो साइज़ है वो almost 13 feet by 9 feet का किचन स्पेस दिया गया है। और ये किचन स्पेस में आपको ये ब्लैक ग्रेनाइट प्लेटफॉर्म मिल जाता है, वो काफ़ी लॉन्ग प्लेटफॉर्म मिलता है, एक्सटेंडेड प्लेटफॉर्म। और किचन में उस तरफ आप ड्राई बालकनी स्पेस में वॉशिंग मशीन पॉइंट्स रख सकते हैं। और इस तरफ आपको फ्रिज रखने के लिए अलग से पॉइंट दिया गया है। ऐसे ही आपको matte switches, matte finish switches मिलेगा, जो काफ़ी खूबसूरत दिखने में आता है। और इसके साथों साथ आपको ऐसा बहुत ही खूबसूरत एक विंडो मिलता है। ये है ड्राई बालकनी स्पेस जो इंक्लूड किया गया है ये किचन स्पेस के अंदर में। अभी फिर से लिविंग कम डाइनिंग में अगर चलते हैं तो आप देखिए ये जो डाइनिंग स्पेस है वो काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे आप बना सकते हैं। और इसके साथों साथ आपको एक अटैच्ड बालकनी मिल जाता है जो लिविंग कम डाइनिंग के साथ है। और ये जो अटैच्ड बालकनी का जो साइज़ है वो seven feet by nine feet का है। काफ़ी खूबसूरत एंड स्पेशियस बालकनी है। अभी हम लोग लॉबी की तरफ चलते हैं। लॉबी में जो स्पेस दिया गया है वो है seven feet by four feet का। और लॉबी में एंटर करते ही आपको फर्स्ट कॉमन वॉशरूम मिलता है। और ये जो कॉमन वॉशरूम स्पेस है इसका जो साइज़ है ये है आपका eight feet by four point five feet का। यहाँ पे all American standard sanitary fittings use किया गया है विथ मैट फिनिश टाइल्स। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है।
एंड इनका अपोजिट में ही आपको फर्स्ट बेडरूम मिलता है, जो आप किड्स बेडरूम की तरह यूज़ कर सकते हैं। फॉर गिविंग यू आइडिया यहाँ पे आपको दिखाया गया है किड्स बेडरूम के जैसे। और ये जो बेडरूम का जो डायमेंशन है, ये 11 फीट बाई 10 फीट का डायमेंशन मिल जाएगा। और इसके साथ आपको ऐसा आराम से एक स्टडी टेबल आप बना पाएंगे। इसके बाद भी देखिए कितना वॉकेबल स्पेस है यहाँ पे। और ये जो विंडो है काफ़ी खूबसूरत विंडो है विद मॉस्क्यूटो नेटिंग। आपको premium quality sliding French window मिलता है। एंड इसका 80% ओपन स्पेस, वॉल का ओपन स्पेस 80% विंडो में गया है। और इस तरफ से आप अगर देखेंगे तो काफ़ी खूबसूरत ये चिल्ड्रन बेडरूम मिल जाता है आपको विथ प्रॉपर वॉकेबल स्पेस। और बाहर चलते हैं, फिर फिर से एंट्री करते हुए हम लोग मास्टर बेडरूम की तरफ जाते हैं। ये मास्टर बेडरूम का जो साइज़ है वो है 12.5 फीट बाई 12 फीट का। ऑलमोस्ट स्क्वायर शेप में ये मास्टर बेडरूम आ जाता है। और ये जो मास्टर बेडरूम का यूटिलिटी है, इसके साथ आपको एक अटैच्ड वॉशरूम उस तरफ मिलता है। यहाँ पे आप वार्डरोब बना सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये वार्डरोब दिखाया गया है। ये आपका किंग साइज बेड यहाँ पे मिल जाता है। इसके साथ साथ आपको इतना सा वॉकेबल स्पेस मिलता है। It's a huge master bedroom I can say. इसके साथ इस तरफ आते हैं तो आपको ये अटैच्ड वॉशरूम दिखता है। और अटैच्ड वॉशरूम का जो स्पेस है वो भी काफ़ी स्पेशियस है। इसका स्पेस आपको 8.5 फीट बाई 4.5 फीट का मिल जाता है। Again American standard sanitary fittings, premium quality fittings मिल जाता है। और इसके साथ ही और एक बहुत ही बड़ा विंडो मिल जाता है जो 60% वॉल स्पेस ऑक्यूपाई करते हुए बहुत ही खूबसूरत आपको व्यू देता है। और for proper mosquito netting and बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का यहाँ पे मटेरियल यूज़ किया गया है। सो होप आपको अच्छा लगा होगा। सो, ये प्रोजेक्ट में आपका two B H K and three B H K दोनों ही अवेलेबल है। टू बी एच के का कारपेट है almost 800 square feet and three B H K का जो कारपेट है वो है 900 square feet, 990 square feet and 1032 square feet. तो आपको अगर और भी जानना है इस प्रोजेक्ट के बारे में तो कॉल कीजिए, हमारे नंबर नीचे दिया गया है, नंबर पे कॉल कीजिए। और जो हमारा सब्सक्राइबर है MG GLOBAL के, उसके लिए हमारे तरफ से एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर्स है एंड बिल्डर के तरफ से भी अच्छा खासा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। So this is for very limited period. So video देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। तो thank thanks a lot and have a great day. And subscribe कीजिए हमारा चैनल को ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।